जी हां, शार्क्स ने एक स्टार्टअप को लूटा। shark tank के फोर्थ एपिसोड के सबसे पहले स्टार्टअप gear head motors, इनकी वैल्यूएशन 50 करोड़ से सीधा 15 करोड़ पे लाके रख दी। मतलब कि इनके कंपनी की 35 करोड़ की वैल्यूएशन सिर्फ 10 मिनट के अंदर हवा कर दी। आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे क्यों शार्क ने ऐसा किया और इसके पीछे इनका रीजन क्या है, और मैं क्यों शार्क्स को लुटेरा कह रहा हूं, किस तरीके से शार्क्स ने लूटा इस स्टार्टअप को। ये सारी चीजें हम लोग आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। जो चैनल पे पहली बार आए हैं मैं उन्हें बता दूं कि ये मैं सीरीज बना रहा हूं shark tank के हर एक एपिसोड को रिव्यू करते हुए कि एक स्टार्टअप को अगर फंडिंग मिलती है तो किस रीजन से, और अगर नहीं मिलती तो उसके पीछे वजह क्या है। अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब सब्सक्राइब सब्सक्राइब। कोई भी डाउट आता है तो नीचे कमेंट कीजिए, वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए। बढ़ते हैं अपने वीडियो की तरफ, बिल्कुल भी टाइम नहीं है, जल्दी से। तो shark tank के फोर्थ एपिसोड के सबसे पहले जो स्टार्टअप थे उनका नाम था gear head motors. ये कंपनी के दो फाउंडर्स थे, निखिल और मेहर। निखिल पूरी तरीके से स्टार्टअप को पिच कर रहे थे, तो हम समझेंगे कि वही इस कंपनी के फाउंडर हैं और इसके को फाउंडर हैं मेहर। ये कंपनी कौन से प्रोडक्ट पे काम करती थी? ये कंपनी इलेक्ट्रिक बाइसिकल्स और tricycles का मैन्युफैक्चरिंग करती थी। इनका विजन बहुत अच्छा था कि ये हिंदुस्तान के हर एक कोने पे पहुंचना चाहते थे और मोटर बाइक्स और स्कूटर्स को एक टाइम पे इलेक्ट्रिक बाइसिकल और ट्राइसिकल से रिप्लेस करना चाहते थे। तो इनका विजन बहुत ज्यादा तगड़ा था। अब समझते हैं इस कंपनी को फंडिंग मिली तो मिली क्यों। ये कंपनी को फंडिंग मिलने के पीछे सिर्फ और सिर्फ तीन कारण है। सबसे पहला क्लियरिटी। इस कंपनी को बहुत अच्छे से क्लियर था कि इनके टारगेट ऑडियंस क्या है। इनसे पूछा कि आप एक्सप्लेन कीजिए कि आपकी टारगेट ऑडियंस क्या है, तो इन्होंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया कि जब से इलेक्ट्रिक का जमाना आया है, इलेक्ट्रिक बाइक्स आई हैं, स्कूटर्स आई हैं, कार्स आई हैं, तो सब लोग इलेक्ट्रिक्स की तरफ बढ़ रहे हैं, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की तरफ बढ़ रहे हैं। लेकिन अभी भी अगर आप ध्यान से देखोगे तो सत्तर हजार के पीछे एक भी ऐसी कंपनी नहीं है जो कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स प्रोवाइड कर रहे हो, क्योंकि वो सेगमेंट पे अभी भी motor vehicles, petrol diesel company ही चलती हैं, ऐसे ही व्हीकल्स चलते हैं। तो इस सेगमेंट को केटर करने के लिए उन्होंने अपनी इलेक्ट्रिक बाइसिकल्स लाई। उनको पता था कि एक समय आएगा जब मोटर व्हीकल्स की डिमांड कम खत्म हो जाएगी और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की डिमांड आ जाएगी। तब उस समय पे सत्तर हजार के अंदर कोई अगर गेम खेलेगा तो वो होगी इनकी कंपनी जो कि इलेक्ट्रिक बाइसिकल और ट्राइसिकल बनाती है, जो कि एक चार्ज के अंदर साठ किलोमीटर तक का डिस्टेंस ट्रेवल कर सकती है। सेकंड रीजन कि इनके पास रेवेन्यू, सेल्स और प्रॉफिट बहुत ज्यादा तगड़ा था। अगर इनकी रेवेन्यू की बात की जाए तो इनके पास पहले ही गवर्नमेंट से 20 करोड़ के प्री ऑर्डर्स थे, अच्छा खासा रेवेन्यू भी कर चुकी थी और वैल्यूएशन भी ठीक ठाक ही लेके आई थी। ये अपने इस कंपनी के लिए वैल्यूएशन मांगने आए थे दो परसेंट के लिए पचहत्तर लाख उठाने, मतलब कि लगभग सैंतीस करोड़ की वैल्यूएशन, जो कि एक जस्टिफाइड वैल्यूएशन थी। थर्ड रीजन जिसकी वजह से इनको फंडिंग मिली वो है एक्सपीरियंस फाउंडर्स। ये दोनों फाउंडर्स काफी ज्यादा एक्सपीरियंस थे, एक कंपनी को बना के अच्छे से सेल आउट भी कर चुके थे और एक अच्छा खासा मोटिवेशन और अच्छा खासा एक्सपीरियंस गेन करते थे इस स्टार्टअप वर्ल्ड का। अब समझते हैं कि इनके साथ धोखा कहाँ हुआ, इनके डीमेरिट्स क्या थे और थर्ड चीज की इनके साथ किस तरीके से गेम खेला गया। तो सबसे पहला समझो कि जैसे ही शार्क्स ने इनको डराया, इनके फाउंडर्स को डराया, जैसे Aman Gupta ने गोलमाल भाई भाई सब गोलमाल है ये बोल के, वैसे ये फाउंडर्स की फट गई। ये फटाफट अपने बातों से बोलने लगे, फिर उसके बाद फटाक से उस बातों से पलट जाने लगे, जिसकी वजह से फाउंडर्स का दिमाग खराब हो गया। और इसी पे जले पे नमक छिड़कने का काम किया Anupam Mittal ने। इन्होंने अपनी आवाज बढ़ा के बोली कि आप मुझे अच्छे से पिच कीजिए, अदरवाइज मैं ये आपके स्टार्टअप से बाहर हूं, मैं आउट हूं। तो जिसने इनको और ज्यादा डरा दिया। अब सबसे बड़ा गेम कहां आता है कि जैसे Anupam Mittal ने पूछा कि आप चलो इलेक्ट्रिक बाइसिकल का बिजनेस करना चाहते हो, तो ये जो आप बैटरी लगाते हो ये मेड इन चाइना की मेड इन इंडिया है? इन्होंने बोला भाई मेड इन इंडिया है। बोले आप बनाते हो कोई और बनाता है? वो बोलते कि हम ही बनाते हैं। तो Anupam Mittal ने बोला ये तो बहुत तगड़ी बात है भाई कि एक बार आपने बाइसिकल बेच दी बहुत अच्छा, लेकिन अब आप ये बैटरी को बेच के रिकरिंग रेवेन्यू बना सकते हो, जो कि ये हमारा मेन बिजनेस होगा। और धीरे धीरे करके ये अगर मेड इन इंडिया है तो जब एक समय आएगा जब सारी बहुत सारी कंपनी आ जाएंगी, जब बाइसिकल्स बेचेंगी इलेक्ट्रिक बाइसिकल, तो उनको बैटरी हमसे खरीदनी पड़ेगी, क्योंकि हम ही सिर्फ एक कंपनी रहेंगे जो मेड इन इंडिया बैटरीज बनाते रहेंगे। उन्होंने बहुत बहुत अच्छा, लेकिन उसी टाइम इनके फाउंडर्स ने बोला कि भाई ये जो बैटरीज की कंपनी है इसके लिए हम लोग ने एक अलग कंपनी रजिस्टर करी है G H M labs private limited के नाम से। Anupam Mittal ने बोला भाई ये कौन सा तुम भांग फूक के आए हो, ऐसा तुमने क्यों किया? तो उन्होंने बोला कि अगर हम इस कंपनी के साथ मर्ज कर रहे थे तो सब लोग इनको एक बाइसिकल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी की तरह से देख रहे थे, जिससे हमें कंपनी की वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा कम मिल रही थी। और जैसे ही हमने ये बैटरीज की कंपनी को अलग किया, वैसे ही ये सब लोग इनको एक IT company की तरह से देखने लगे, जिसकी वजह से हमको वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा मिली। आप समझना कि ये gear head motors के लिए जिसके लिए फंडिंग मांगने आए थे, इसकी वैल्यूएशन इन लोग 37 करोड़ रखी थी और इस G H M slash private limited ये बैटरी की कंपनी की वैल्यूएशन इन लोगों ने 15 करोड़ रखी थी। अब शार्क्स ने कंडीशन डाल दी कि अगर हमको डील करनी है तो हम दोनों कंपनी को साथ में करेंगे, मतलब आपको ये दोनों कंपनी को मर्ज करना पड़ेगा। उसने बोला ठीक है भाई मैं मर्ज करने के लिए रेडी हूं। तो उन्होंने बोला कि अब आप दोनों कंपनी का मिला के वैल्यूएशन बताओ कि कितना लोगे भाई। तो अब बेसिकली होता क्या है कि लॉजिक होता है कि मेरी ये कंपनी की वैल्यूएशन 37 करोड़ मैंने बोल दी है और ये कंपनी की वैल्यूएशन पहले से ही 15 करोड़ है जिसमें मैं पहले से फंडिंग उठा चुका हूं। तो ये दोनों की अगर हम लोग वैल्यूएशन को मिलाएंगे 37 प्लस 15 होता है 52 करोड़, मतलब कि बावन करोड़ की वैल्यूएशन पे मेरे को फंडिंग मिलनी चाहिए। चलो माना 1-2 करोड़ छोड़ना पड़ा तो मोटा मोटा 50 करोड़ की वैल्यूएशन पे फंडिंग मिलनी चाहिए। लेकिन हमारे निखिल भाई भाई होशी में नहीं थे इनके फाउंडर। इनके फाउंडर ने सीधे सीधे पिच कर दिया कि हम तो भाई 33 करोड़ के वैल्यूएशन पे फंडिंग उठाने के लिए रेडी हैं। इस बात पे Anupam Mittal हंसे भी, उन्होंने बोला कि पागल वागल तो नहीं हो गए, वो ऐसा सोच रहे होंगे, उन्होंने हंसा भी। लेकिन अब शार्क्स इतने ज्यादा शाणे हैं कि उन्होंने उनको बताया नहीं कि भाई तेरे से गलती हो गई है, तेरे कंपनी की वैल्यूएशन मिला के 50 करोड़ होती है, तो 33 क्यों बोल रहा है भाई, पागल वागल हो गया क्या?
उन्होंने ऐसा नहीं बोला, उन्होंने मौके पे चौका मारा। 50 करोड़ की वैल्यूएशन को 33 करोड़ की वैल्यूएशन तो इनके फाउंडर ने खुद ही कर दी, कुल्हाड़ी पे पैर तो खुद ही मार दिया। अब इस पे भी इन लोगों ने गेम खेला, इन्होंने बोला कि जो आप ये 1 करोड़ मांग रहे हो 3% के बल्दी, जिसके वजह से आपकी कंपनी की वैल्यूएशन 33 करोड़ होती है, हम तो भाई नहीं देंगे, हम 1 करोड़ देंगे लेकिन 3% के बल्दी नहीं, 6% के बल्दी। मतलब कि अब 33 करोड़ की वैल्यूएशन सीधे आ गई 15 करोड़ की वैल्यूएशन पे। मतलब देखो कि कहां पे वैल्यूएशन मिल सकती थी, 50 करोड़ की वैल्यूएशन पे फंडिंग मिल सकती थी, लेकिन एट लास्ट फंडिंग मिली 15 करोड़ की वैल्यूएशन पे। और ये और सिर्फ और सिर्फ हुआ अपने होश में ना रहने की वजह से। अगर आप होश में रहते, अगर आप ढंग से पिच करते तो चीजें नहीं बिगड़ती। आप होश ही में नहीं थे, आपको डराया, आप डर गए, केले के छिलके पे पैर रखे, फिसल गए और पूरा काम हो गया खराब। तो चलो आज की वीडियो का यही एक मेन हमारा सीख था कि अगर आप कभी फंडिंग लेने जाते हो तो इन्वेस्टर का काम है कि आपको डराना, डरो मत, और अगर डर भी रहे हो तो अपने होश मत खो, अगर होश खोगे तो कंपनी खो दोगे। आज का वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, और कोई भी डाउट आता है तो नीचे कमेंट। मेरे से बात करना चाहते हो अबाउट सेक्शन में व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, कभी भी व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हो, मैं आपको रिप्लाई करूंगा मेरी जान। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, सायो नारा।